नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जो है 170 क्वेश्चन जो है वो पढ़ने वाले हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पुराना वेद जो है वो कौन सा है? सबसे पुराना वेद जो ऋग्वेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध और जैन दोनों ने इस पर जोर दिया अहिंसा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कब हुई? तो ये आपकी गलत है, इसमें एक कोई भी आंसर नहीं है। और आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध राजशाही के छठी शताब्दी के पहले राजा थे बिंबिसार, उसके बाद आपके अजात शत्रु और फिर उदयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली बार धातु के सिक्के उपयोग किए गए बिहार और पूर्वी यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य राजशाही को उखाड़ फेंका पुष्यमित्र शुंग ने इसने। मौर्य राजशाही का अंतिम राजा कौन था? बृहद्रथ, जिसको पुष्यमित्र शुंग ने मारा था, ये इनका सेनापति था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी संप्रदाय किस धर्म में बढ़ा? तो ये इस्लाम में। काकतीय राजशाही की राजधानी थी वारंगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर जवान थे तब उनके संरक्षक थे Bairam Khan. Vasco da Gama Bharat कब आया? चौदह सौ अठानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीर्ति स्तंभ चित्तौड़ में इसके द्वारा बनवाया गया, आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मथुरा कला विद्यालय जो है वो इनके शासनकाल में फला फूला, तो ये आपके कनिष्क के शासनकाल में फला फूला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर का मकबरा स्थित है काबुल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अष्टाध्यायी के रचयिता कौन है? पाणिनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमनाथ मंदिर को किसने लूटा? मोहम्मद गजनवी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरातन भारत के महान न्यायकर्ता किसे माना जाता है? तो ये मनु को महान न्यायकर्ता माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ तेईस में। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू और सी आर दास ने इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? आगा खां उन्नीस सौ छः। तो ये नवाब सलीमुल्लाह शाहिद इसी का या फिर इनके साथ ये प्रमुख थे मुस्लिम लीग में। आगा खां, नवाब सलीमुल्लाह और नवाब मोहसिन उल मुल्क जो थे मुस्लिम लीग के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन संधि के द्वारा जो है इस आंदोलन को स्थगित किया गया। सभी ने अवज्ञा आंदोलन को जो है वो गांधी इरविन संधि के द्वारा स्थगित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ? तो ये सूरत अधिवेशन में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पश्चात विभाजित होने वाला प्रथम राज्य कौन था? अगर है आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि के अनुसार समानता का अधिकार है नागरिक का अधिकार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा द्वारा पारित मनी बिल को राज्यसभा से इतने दिनों में पास करना आवश्यक है, चौदह दिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है वो ढाई सौ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के आराम के समय उनका कार्यकाल कौन संभालता है? अगर इस क्वेश्चन का आंसर का आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से इनके प्रति जिम्मेदार है, तो लोकसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कर सिर्फ राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है? तो वो लगाया जाता है एंटरटेनमेंट टैक्स, मनोरंजन कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी याचिका उच्च कोर्ट द्वारा निम्न कोर्ट को जारी नहीं की जाती? अधिकार परीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में संशोधन कर किसे शामिल किया गया? तो ये मौलिक अधिकार को जो है वो संविधान में संशोधन संविधान में संशोधन कर जो है वो शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के परिसीमन की जिम्मेदारी है निर्वाचन आयोग की। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग एक कार्यपालिका संस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची संबंधित है विधान से संबंधित तीन सूची, राज्य, केंद्र और समवर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रजातांत्रिक संस्था जो ग्रामीण स्तर पर स्थानीय सेल्फ गवर्नमेंट की सबसे निचली संस्था है उसे ग्राम पंचायत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखित संविधान की परंपरा किस देश से शुरू हुई? अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा स्पीकर कौन थे? J V Mavalankar. Next question है, कौन सा ग्रह पृथ्वी से दूर है? तो वो वरुण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषुवत होता है जब सूर्य सीधा ऊपर होता है, तो जब ये भूमध्य रेखा पर होता है। विश्व होता है जब दिन और रात जो है वो बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएसए को कितने टाइम जोन में बांटा गया? अगर आपको इसका आंसर आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमुख याम्योत्तर को यह भी कहा जाता है ग्रीनविच याम्योत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोरिंग फोर्टीज है दक्षिण गोलार्ध में स्थित उत्तर पश्चिमी प्रति व्यापारिक हवाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत हमें इससे बचाती है पराबैंगनी किरणों से। वायुमंडल नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में एल्बिडो की मात्रा होती है लगभग 42 प्रतिशत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मेघ को उच्च मेघ जाना जाता है? तो ये पक्षाभ मेघ को उच्च मेघ जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के सतह में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली धातु एल्युमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महासागर को रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है? पैसिफिक महासागर को जो है वो रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठंडी लैब्राडोर धारा नौ महीने का शीतकाल लाती है पूर्वी न्यू फाउंडलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के गर्म दुनिया के गर्म मरुस्थल ज़्यादातर पाए जाते हैं इसके पास, हॉर्स लैटिट्यूड के पास जो है वो दुनिया के गर्म मरुस्थल पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिमा राजधानी है पेरू की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश पूर्णतया दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? तंजानिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार किसका नया नाम है? तो ये बर्मा का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से राज्य को लैंड ऑफ फाइव रिवर्स कहा जाता है? पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दैनिक तापमान परास किस शहर का सबसे अधिक है? नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक केंद्र शासित क्षेत्र नहीं है? गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेनियम की खदानें भारत में कहाँ स्थित है? तो ये जादूगोड़ा में जो है यूरेनियम की खदानें स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला परमाणु विद्युत संयंत्र बना था तारापुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बंदरगाह प्राकृतिक बंदरगाह है? बॉम्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा लोकोमोटिव फैक्ट्री भारत में स्थित है चितरंजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरक वस्तुओं की मांग जानी जाती है संयुक्त मांग, ज्वाइंट डिमांड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकाधिकृत प्रतियोगिता की एक जरूरी दशा है उत्पाद विभेदीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया राष्ट्रीयकरण के बाद जाना जाता है SBI. CRR stand for cash reserve ratio के रूप में जो है वो सीआरआर को जाना जाता है। कर प्रणाली एक जो है राजकोषीय नीति है, फिस्कल पॉलिसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विदेशी निवेश किस नाम से जाना जाता है? एफडीआई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीली क्रांति संबंधित है मछली से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक प्रगति निर्भर करती है इन सभी पूंजी बनाना, capital formation, natural natural resources, size of the market. Next question है, कैपिटल मार्केट रेगुलेटर सेबी, ये क्वेश्चन आपका 918 में भी देखने को मिला था। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक पदार्थ रासायनिक पदार्थ जो सभी वायरस में हमेशा पाया जाता है वो है प्रोटीन जो है वो सभी रासायनिक पदार्थ में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्र फसल का अध्ययन कहलाता है कृषि शास्त्र, एग्रोनॉमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे के फल जमीन के अंदर पाए जाते हैं? तो मूंगफली, ये फल है, बाकी ये हमारी सब्जियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण का एक संकेतक है लाइकेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास के उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त मृदा काली मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से क्या एक पर्यावरण का अजैव घटक है? गुरुत्व, ग्रेविटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट अवधारणा को प्रथम बार दिया था स्पेंसर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक इसका विवरण देती है विलुप्त की कगार पर पौधे और जानवर का डाटा जो है वो रेड डाटा बुक कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन को सब्जियों से अलग नहीं कर सकते? तो ये विटामिन डी को सब्जियों से अलग नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त स्रावित होता है यकृत लीवर में। सेविंग शीशा जो है वो अवतल लेंस है। ऑप्टिकल फाइबर प्रकाश के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पूर्व आंतरिक परावर्तन पर, total internal reflection. Next question है, बाती में तेल का चढ़ना होता है इसके कारण तेल के पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयले से उत्पन्न व्यावसायिक ऊर्जा जो है वो तापीय ऊर्जा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबक को इनमें से किससे बनाया जाता है? मुलायम लोहे के द्वारा। कौन सा तत्व रेडियो एक्टिवी रिएक्टिविटी नहीं दिखाता है? तो एल्यूमिनियम जो है वो रेडियो एक्टिविटी नहीं दिखाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूने का पानी जब हवा के संपर्क में आता है तो दूधिया हो जाता है, इसकी मौजूदगी के कारण जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड के कारण ये सब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम बाइकार्बोनेट का व्यावसायिक नाम है बेकिंग सोडा। बिजली बल्ब का तंतु बना होता है टंगस्टन का। इनमें से क्या एक प्राकृतिक बाहुलक है? स्टार्च जो है एक प्राकृतिक नेचुरल पॉलीमर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्पेलिंग चेकर को यह भी कहा जाता है इलेक्ट्रॉनिक डिक्शनरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको कंप्यूटर क्वेश्चन जो है देखने को मिल रहे हैं। वर्ड प्रोसेसिंग में दो अक्षरों के मध्य स्थान को सही करने की क्षमता को कहते हैं कर्निंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में चित्र के अवांछनीय हिस्से को हटा, हटाने को कहते हैं cropping. In MS Word the process of removing unwanted part of an image is called cropping. और ऊपर वाला क्वेश्चन अगर आपको हिंदी में समझना आया हो तो in word processing the ability to adjust space between two characters is called kerning. जब दो शब्दों के बीच में एडजस्टमेंट किया जाता है तो उसे बोलते हैं कर्निंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to apply centre alignment to a paragraph in MS Word we can press control plus E. Next question है text styling feature in feature of M S Word is word art. Next question है a number of letter that appear little below the normal text in MS Word is called subscript. Letter that appear little below the normal text, तो सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट होता है वो अबव रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ड डॉक्यूमेंट में वाटरमार्क के लिए क्या उपयोग हो सकता है? टेक्स्ट और चित्र दोनों को जो है वाटरमार्क के लिए उपयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the direction of the rectangular page of page for viewing the printing is called orientation. जब भी प्रिंटिंग की बात आएगी तो ओरिएंटेशन होगा या प्रीव्यू भी रहता है वो चेक करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम एम एस वर्ड में या we can change the thickness of a line in M S Word from, ये अगर आपको आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which view header and footers are visible in M S Word, तो प्रिंट लेआउट व्यू में जो है वो हेडर और फुटर हम देख सकते हैं जब भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल, अब एच पी जी के जो है स्टार्ट हो रहा है, तो हिमाचल प्रदेश में किस स्थान को छोटा तिब्बत कहा जाता है? तो ये तो I think हमारा धर्मशाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल या फिर लाहौल स्पीति भी हो सकता है। अब आपको राइट कौन आंसर देना है नीचे, लाहौल स्पीति है या धर्मशाला, जिसे छोटा तिब्बत जो है कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त, ये बहुत से क्वेश्चनों में पूछा जाता है, पी एस राणा को। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी अप्राकृतिक झील है गोविंद सागर, आर्टिफिशियल लेक की बात यहाँ कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम लघु उद्योग इकाइयाँ हैं? तो वो किन्नौर में है। हिमाचल प्रदेश और जो एच पी जी के का अगर आप एक वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जिसमें आप 1948 से लेके 1972 तक का आपका एच पी जी के जो है क्लियर हो जाएगा। अगर एक दो क्वेश्चन नेक्स्ट एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे तो वो आपके क्लियर हो जाएंगे, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के किस जिले को टेम्पोला पर्वतीय दर्रा स्थित है? लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट है गुरदेवी का टिब्बा पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो ये है चंबा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी नदी भांदल तांतगिरी ग्लेशियर की स्ट्रीम से बनी है? तो ये रावी कांगड़ा में। हिमाचल प्रदेश के किस किस क्षेत्र में पर्वतीय नमक पाया जाता है? गुम्मा और दरंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहलोर राजसत्ता की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 900 एडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलोग राजसत्ता की राजधानी स्थित थी कोट घारसी में। भरमौर का पुराना नाम था ब्रह्मापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर श्री लक्ष्मी नारायण ग्रुप के मंदिर जो है, है चंबा। नेक्स्ट है, कांगड़ा किले के अंदर किस मुगल सुल्तान ने मस्जिद बनाई थी? तो जहांगीर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के वसपा सेकंड पन बिजली परियोजना की कार्यान्वयन संस्था कौन सी है? JP hydro power limited. Next question है, Himachal Pradesh state electricity board की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी पूर्व में ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का कौन सा विमानपत्तन उन्नीस सौ नब्बे में शुरू हुआ? तो वह गगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालका शिमला रेलवे लाइन का उद्घाटन किया था लॉर्ड कर्जन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे पहले वाइस वाइसरीगल लॉज के नाम से जाना जाता था? तो ये Indian Institute of Advance Studies को जो है पहले वाइसरगिल के वाइसर वाइसरीगिल लॉन्ज के नाम से जो है वो जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरनी विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो ये इंदौरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धारवेड़ी द्रुदु हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? अगर आपको पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनवासी समागम एक आदिवासी सभा हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित हुआ? तो ये हुआ यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला केंद्रीयकृत वातानुकूलित रेलवे टर्मिनल किस शहर में बना? तो ये बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bharat e market e commerce portal किसे हाल ही में किस संस्था द्वारा जो है वो शुरू किया गया? तो ये किया गया कैट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में किस संस्था की पहली ऐतिहासिक वर्चुअल समिट में हिस्सा लिया? क्वाड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गहिरमाथा बीच जो हाल ही में चर्चा में था किस राज्य में स्थित है? तो ये उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में विशेष महिला मोहल्ला क्लिनिक की शुरुआत करने की घोषणा की? तो ये नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डस्टलिंक एक सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के मध्य हाल ही में संपन्न हुआ? तो उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस यूरोपियन देश ने हाल ही में सार्वजनिक स्थानों में पूरा चेहरा ढकने की प्रथा को समाप्त करने के हक में वोट दिया? तो वो दिया स्विट्जरलैंड ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने हाल ही में the B W F Swiss Open super 300 में स्वर्ण पदक जीता? तो ये कैरोलिना मारिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भारत में किस तकनीकी कंपनी ने हाल ही में वोमेन विल वेब प्लेटफॉर्म की शुरुआत की? तो ये क्वेश्चन अगर आपको आता है तो आप इसका आंसर नीचे डाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन, पेट और ईंधन, तो इसमें इंजन, ट्रक, जहाज, तो ईंधन जो रहेगा ऑटो मोबाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is different from the rest, eleven twenty one. Next question है, ये रीजनिंग से रिलेटेड है तो इसमें आप देख लीजिएगा। और रीजनिंग के बाद रीजनिंग इंग्लिश और हिंदी के सेक्शन हम अलग से करेंगे, ठीक है। तो जीके का सेक्शन आज के इस वीडियो में कवर हो गया। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जो है डाल सकते हैं। पीडीएफ का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली आप उस पर क्लिक करके जो है वो पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो कि आपको रिवीजन के समय आपकी हेल्प करेगी। आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।